हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा अद्भुत, ऐसा चमत्कारिक उपाय बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपनी खांसी को केवल एक से दो दिन में चुटकियों में ही ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये जो तरीका होगा वो एक साल के बच्चे से लेके बूढ़ों तक सभी लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस नुस्खे की सबसे खास बात ये होगी कि अगर आप ये यूज़ करेंगे एक बार तो आपको तुरंत ही इसका असर देखना स्टार्ट हो जाएगा। जिसको खांसी हुई होती है वो रात को ठीक से सो नहीं पाते, परेशान हो जाते हैं खांसी की वजह से। अगर आप दवाइयाँ कराते हैं तो एक से दो दिन, तीन दिन, चार दिन आपको खांसी से आराम मिलता है, फिर वही परेशानी आपको यहाँ पे होने लगती है। तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आज का ये जो नुस्खा है, तरीका है, आप लोग एक बार यूज़ कर लीजिए। उसके बाद आप मुझे कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर thanks बोलने ज़रूर आएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आपको एक बार शेयर और लाइक करना है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ तरीका कि किस प्रकार से आप अपनी खांसी को एक से दो दिन में ही ठीक कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं उसको अगर खांसी है तो कितनी मात्रा में इसका यूज़ करना चाहिए और किस प्रकार से यूज़ करना चाहिए। तो, तो सबसे पहले तो आपको khasi ka ilaj के लिए आपको यहाँ आप देख रहे हैं दस से पंद्रह पत्ते तुलसी के चाहिए। आपको फ्रेंड्स यहाँ पे तुलसी के दस से पंद्रह पत्ते ले लेने हैं और इसको अच्छे से साफ़ कर लेने हैं। साफ़ कर लेने के बाद आपको इस तरह की ये जो चटनी है वो चटनी आपको यहाँ पे इसकी बना लेनी है। आप इसको अच्छी तरह से कूट लेंगे तो इसकी चटनी आपको यहाँ पे अच्छी तरह से तैयार मिल जाएंगी। उसके बाद दूसरी जो चीज़ की हमें ज़रूरत रहेगी वो होगी अदरक की। अदरक तो आपको आपके किचन में आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पे आपको अदरक का जो रस होता है उसका आपको यहाँ पे यूज़ करना है। तो आप अदरक को इस तरह से अगर ग्रेट कर लेंगे तो आपको इसका जो रस है वो मिल जाएगा। बस आपको लगभग यहाँ पे एक चम्मच जितना है जो रस है इसका यूज़ करना है। तो आप इस तरह से अगर प्रेस करेंगे तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से और कितनी आसानी से यहाँ पे हमको अदरक का जो रस है वो मिल गया है। इन दोनों को आप अच्छे से मिला लीजिए। अभी एक चीज़ और इसमें हम ऐड करने वाले हैं। हो सकता है आपको इसका स्वाद थोड़ा चटपटा और थोड़ा तीखा लगे, मगर ये एक से दो बार के इस्तेमाल से ही आपकी खांसी को हंड्रेड परसेंट मिटा देगा। तो दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ ज़रूरत पड़ने वाली है शहद की। जी हाँ, आपको इसमें शहद मिलाना होगा एक चम्मच। अगर आपके पास शुद्ध शहद होगा तो उसकी तो कुछ बात ही अलग होगी। इनसे ये जो खांसी है, अगर आपके पास शुद्ध शहद है तो हंड्रेड परसेंट एक बार के इस्तेमाल से ही आपकी खांसी गायब हो जाएगी। अब आप इसको कर लीजिए अच्छी तरह से मिक्स। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसका यूज़ कब करना है, छोटे बच्चे को कितनी मात्रा में आपको इसको देना होगा।
तो ये खांसी की दवाई है वो अच्छी तरह से बन के तैयार हो गई है। अब आप इसका यूज़ रात को सोने से पहले आसानी से कर सकते हैं। अगर आप छोटे बच्चे को देना चाहें तो केवल आधी से आधी चम्मच की मात्रा में ही आपको इसका यूज़ करना होगा। आधी से आधी चम्मच की मात्रा में एक साल से तीन से चार साल तक के जो बच्चे होते हैं उसको आप ही आसानी से दे सकते हैं। उसके बाद आपको ऊपर से तीन से चार घूंट गर्म पानी यानी कि गुनगुना पानी आपको उसको पिला देना है। दूसरी रात सेम वही प्रोसेस आपको अपने छोटे बच्चों को करनी है। अगर आपकी उम्र 10 साल से ऊपर चाहे जितनी भी हो, साठ, सत्तर, अस्सी, तो आपको ये जो पूरा एक चम्मच है ये ले लेना है और आपको भी ऊपर से लगभग तीन से चार घूंट गर्म पानी पी लेना है। लगातार दो रातों तक आपको इसका यूज़ करना होगा। दो दिन के बाद आप देखेंगे तो आपकी जो खांसी होगी वो बिल्कुल आसानी से जड़ से मिट जाएगी। तो दोस्तों आज का नुस्खा शेयर करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। मैं आपको मिलूंगा किसी ऐसे ही नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।